Hello everyone, welcome to this lecture series on finite element method. So this is the fourth module, 2D finite element method, lecture number 25, plane stress and plane strain. Okay, so basically हम यहाँ पे फोर्थ जो हमारा मॉड्यूल है वो डिस्कस कर रहे थे और ये सारे टॉपिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं और फोर्थ मॉड्यूल के अंदर आज हम ये सेकेंड लास्ट लेक्चर डिस्कस कर रहे हैं। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। सो बेसिकली अभी हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि three D stress strain relationship क्या होता है। कोई एक ऑब्जेक्ट है जिसके ऊपर थ्री डायमेंशन फोर्सेस लग रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने स्ट्रेसेस शो करे हैं, शेयर स्ट्रेसेस सभी डायरेक्शन में शो नहीं करे हैं, ठीक है, सिंपल रखने के लिए। तो उस केस में हमारे पास जो स्ट्रेस और स्ट्रेन का जो रिलेशन आता है वो ये रहता है अपना, ओके। और ये जो मैट्रिक्स रहती है, ये वाली, ये जो पार्ट रहता है, इसी को हम Constitutive Matrix या फिर ये जैसे हमारा sigma is equal to E epsilon होता है, ठीक है, आ, उसके अंदर जो ई का रोल जो होता है वो यहाँ पे थ्री डायमेंशन में ये डी होता है, ओके। तो ये चीज़ हमने डिस्कस कर ली थी, इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, आ, ये हमने यहाँ पे सब जगह हमारे स्ट्रेसेस हैं, ये स्ट्रेन है और ये जो है हमारा रिलेशन या फिर Constitutive Matrix है, ओके। तो sigma is equal to D epsilon की फॉर्म में ये हमने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। बट uh, कुछ केसेस में इतनी बड़ी मैट्रिक्स को सॉल्व करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है और बहुत टीडियस वर्क होता है। तो engineering में हम क्या करते हैं कि थ्री डी प्रॉब्लम को, जो three D problem two D convert हो सकती है उसे हम टू डी में सॉल्व करने की कोशिश करते हैं और उसी के वहाँ पे हमारे पास Plane Stress या Plane Strain हमारे काम आते हैं, जो कि कुछ थ्री डी प्रॉब्लम्स को टू डी में कन्वर्ट कर देती है, जिसको हम इजीली और फास्टली सॉल्व कर पाते हैं, ओके। तो इन दोनों कंडीशंस का क्या हेल्प है, इन दोनों कंडीशन का हेल्प है थ्री डी प्रॉब्लम को टू डी प्रॉब्लम्स में कन्वर्ट करके उसको सॉल्व करना, ओके। सो सबसे पहले देखते हैं plane strain conditions, okay. So plane strain condition में क्या होता है, basically strain in one direction is zero, ठीक है। तो किसी भी एक प्रिंसिपल एक्सिस में, जैसे कि मान लेते हैं कि जेड, जनरली मान लिया जाता है कि जेड में जो अपना स्ट्रेन है वो ज़ीरो है, ठीक है। तो जेड डायरेक्शन में अगर स्ट्रेन ज़ीरो है तो हमारे पास जो भी स्ट्रेन के जेड डायरेक्शन में कंपोनेंट होंगे वो सारे ज़ीरो हो जाएंगे, जैसे कि epsilon Z, gamma X Z और gamma Y Z is equal to zero. तो इसकी वजह से, इन दोनों की वजह से क्या होगा देखते हैं यहाँ पे। अगर हमारा ये दोनों ज़ीरो हो जाएंगे तो इसका मतलब टाउ वाई जेड और टाउ जेड एक्स भी ज़ीरो हो जाएंगे, ओके। बट एप्सिलॉन जेड के ज़ीरो होने पर हमने यहाँ पे देखा, एप्सिलॉन जेड अगर ज़ीरो है यहाँ पे, तो इससे, या फिर इधर देख लेते हैं, इस केस में एप्सिलॉन जेड ज़ीरो है तो सिग्मा जेड ज़ीरो नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है यहाँ पे, तो सिग्मा जेड ज़ीरो नहीं है। अब ये कंडीशंस कहाँ पे जनरली प्रोड्यूस होती हैं वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि एक सिंपल सा केस है, एक डैम का केस है, ये डैम है और इस डैम को यहाँ पे माउंट कर रखा है, ग्राउंड पे है, ठीक है, और ये वाटर है इसको यहाँ प्रेशराइज कर रहा है या फोर्स कर रहा है, तो उसके कारण बेसिकली होगा क्या, ये एरो इस तरीके से आएगा, ये जो है ये टॉपल करने की कोशिश करेगा वाटर इसे, आ, जो कि जिसकी वजह से यहाँ पे स्ट्रेसेस प्रोड्यूस होंगे। तो इस पूरे ब्लॉक को, इस पूरे थ्री डी डैम को हम टू डायमेंशन में मान सकते हैं, जहाँ पे जो स्ट्रेसेस हैं वो सिर्फ एक्स और वाई डायरेक्शन में है और जेड डायरेक्शन में इसके जो बेसिकली जो विड्थ है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होगी। एक्चुअल में होती है चेंज, बट वो इतनी माइन्यूट होती है as compare to this changes in X and Y direction कि हम उसे नेग्लिजिबल मान लेते हैं। ओके, तो ये पहला केस हो गया। दूसरा केस हम रोलिंग में देख सकते हैं कि ये जैसे कि एक मेटल की शीट है जिसको रोल किया जा रहा है, ठीक है, ये रोलर्स की हेल्प में रोल किया जा रहा है। तो अब इसमें हो क्या रहा है कि इसका जो बेसिकली इसकी जो हाइट है वो रिड्यूस हो रही है, इसकी जो विड्थ होगी वो कांस्टेंट होगी, ठीक है। इसके अगर आप विड्थ की बात करोगे तो विड्थ यहाँ पे कांस्टेंट रहती है, रोलिंग के केस में जो विड्थ होती है कांस्टेंट रहती है, वो बहुत ही माइन्यूट चेंज होती है। देखो इसकी हाइट बहुत ही कम है और उसमें भी हम और कम कर रहे हैं, तो डेल्टा एच अपॉन एच जो स्ट्रेन होगा हाइट की केस में बहुत ज़्यादा होगा एज़ कंपेयर टू जो विड्थ होगा। विड्थ में क्या है, डेल्टा डब्ल्यू बहुत ही नेग्लिजिबल होगा, क्यों और, और जो डब्ल्यू है हमारा बहुत बड़ा है, तो हमारा जो इस डायरेक्शन में जेड डायरेक्शन में जो out of the plane Z direction है, उस डायरेक्शन में जो स्ट्रेन है वो हमारा ऑलमोस्ट ज़ीरो होगा, ठीक है। तो ऐसे केसेस को अभी मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर देता हूँ। ऐसे केसेस में हम क्या करते हैं, इनको सिर्फ टू डायमेंशन ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करते हैं और इस प्रॉब्लम को हम इजीली टू डायमेंशन के केस में हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। ओके, ये एरो इधर है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और देख सकते हैं, तो इसको टू डायमेंशन में कैसे करेंगे, अगर डैम की बात करेंगे तो हम सिर्फ एक ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन लेंगे, डैम की बात करेंगे तो ये ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन लेंगे यहाँ पे, और जब हम इस प्लेट की बात करेंगे तो हम सिर्फ यही क्रॉस सेक्शन यहाँ पे एनालिसिस के लिए लिया जाएगा, ठीक है। ये क्रॉस सेक्शन एरिया इसका लिया जाएगा, ठीक है, एनालिसिस के लिए या फिर कोई भी सिमुलेशन के लिए। ओके, तो इस तरीके से ये कंडीशंस होती हैं। तो हमने देखा कि किस तरीके से ये थ्री डी प्रॉब्लम को हमने कन्वर्ट करना है हमें two D method with the help of plane stress plane strain. अब Plane Strain के अंदर क्या हो रहा है हमारा कि स्ट्रेन इन जेड डायरेक्शन, जो वन डायरेक्शन मान रहे हैं हम प्रिंसिपल, कोई भी एक प्रिंसिपल डायरेक्शन में हम जेड कन्वेंशनली या फिर जनरली हम जेड डायरेक्शन मान लेते हैं ज़ीरो, तो उसकी वजह से हमारे पास ये हमारे पास इक्वेशंस आती हैं। और उसके बाद हम इन इक्वेशंस को अगर इस मैट्रिक्स के अंदर पुट करें, इस मैट्रिक्स में आपने क्या हो गया, हमने देखा कि बेसिकली यहाँ पे ये आप देख सकते हैं यहाँ पे सिग्मा सॉरी एप्सिलॉन जेड और गामा, ये दोनों कंपोनेंट ज़ीरो हैं। तो जब हम इसको यहाँ पे ज़ीरो पुट करेंगे, ये ये ज़ीरो और इन दोनों को ज़ीरो पुट करेंगे, तो उससे क्या होगा कि ये वैल्यू जब ज़ीरो होती है मैट्रिक्स में तो इसके करस्पॉन्डिंग रोज और करस्पॉन्डिंग कॉलम्स, ये थर्ड है तो ये थर्ड, ये फिफ्थ है, ये फिफ्थ, ये फिफ्थ और ये सिक्स्थ है, ये ज़ीरो हो जाते हैं, ठीक है। और उसके कारण हम इनको भी एलिमिनेट कर देते हैं। तो वही केस हमने यहाँ पे किया, आप देख सकते हैं कि ये पार्ट तीनों ज़ीरो हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग रोज और करस्पॉन्डिंग कॉलम्स को हमने एलिमिनेट कर दिया है यहाँ पे, ओके। और उसी तरीके से ये पूरा जब एलिमिनेट हो जाएगा तो हम इसको भी रिमूव कर देंगे। तो अल्टीमेटली ये जो हमारी इतनी बड़ी मैट्रिक्स थी, इतनी बड़ी मैट्रिक्स जो थी ये वो कन्वर्ट हो गई एक छोटी सी मैट्रिक्स में फॉर टू डी एलिमेंट, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ओके। तो ये बेसिकली ये मैट्रिक्स बन गई, यहाँ पे सिग्मा एक्स सिग्मा वाई और टाउ एक्स वाई आ रहा है, और ये वाला पार्ट एज इट इज़ रहा यहाँ पे एज इट इज़, और यहाँ पे जो नॉन ज़ीरो पार्ट था वो हमने लिख दिया है, ये पूरा नॉन ज़ीरो पार्ट था, ये दोनों नॉन ज़ीरो थे, और ये और ये वाला पार्ट, तो इतना ये नॉन ज़ीरो पार्ट हमने यहाँ लिख दिया है, और ये हमारा एप्सिलॉन यहाँ पे स्ट्रेन जो है वो लिख रखा है। तो ये जो मैट्रिक्स बनी है बेसिकली ये हो जाएगी D for the plane strain, ठीक है। अब Plane Strain के लिए हमारा डी हो जाएगा, और अगर क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि भाई what is the plane D for the plane strain, तो वो ये वैल्यू आएगी, ओके। अब हमको यहाँ पे हमने इसको एलिमिनेट कर दिया सिग्मा जेड को, बट इसकी वैल्यू नॉन जीरो है, ठीक है, इसकी वैल्यू नॉन जीरो हमने देखा था स्टार्टिंग में ही। तो उसकी वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये इक्वेशन लेंगे, ये इक्वेशन लेंगे ये वाली, ठीक है, ये इक्वेशन लिया और इसके अंदर हमने हमको सिग्मा एक्स सिग्मा वाई की वैल्यू इस मैट्रिक्स को सॉल्व करने पे हमको मिल जाएगी, ठीक है। और उसके बाद इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर दिया मैंने यहाँ पे कि epsilon z is equal to zero हो गया, तो सिग्मा जेड सिग्मा जेड, ठीक है, तो यहाँ पे इसको यहाँ बता देता हूँ मैं, तो एप्सिलॉन ज़ीरो ज़ीरो हो गया, तो ये basically minus V by E common निकाल लो अगर यहाँ पे, तो ये आ जाएगा sigma x plus sigma y और ये हो जाएगा प्लस सिग्मा जेड, ठीक है, बाय ई, ठीक है। तो ये सिग्मा जेड को मैं उधर ले गया और अल्टीमेटली ये ई से ई कैंसिल हो जाएगा जब मैं इसको उधर ले जाऊंगा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने इसको इक्वल टू कर दिया तो ये वैल्यू आ गई और ये नेगेटिव साइन भी यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो sigma Z is equal to V sigma X plus sigma Y, ये वैल्यू आ गई। ये जो इसका डेरिवेशन है वो मैंने यहाँ कर रखा, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो सिग्मा जेड की वैल्यू इस तरीके से आप निकाल सकते हैं अगर क्वेश्चन में पूछा होगा। तो यहाँ पे ये हमने सिर्फ इसको इसलिए रिमूव किया है क्योंकि ये पार्ट हमारे ज़ीरो थे, तो ये इसका मेथड है, आपको कन्वर्ट करने के लिए इनको रिमूव करना होगा, तो ये छोटी सी थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स बन जाती है। ओके, अब Plane Strain देखते हैं। तो Plane Stress देखते हैं। Plane Stress में क्या होता है, stresses in one direction is zero. अब ये तब होता है, ये बेसिकली थिन, जो थिन सेक्शंस होते हैं, एकदम थिन प्लेट्स हैं, उस केस में ये होता है कि अगर एक, एक पतली सी प्लेट है, बहुत पतली प्लेट है और इसमें एक ही एक ही प्लेन के अंदर स्ट्रेसेस लग रहे हैं, तो उस केस में इस इस प्लेट को एक सरफेस मानते हुए आप टू डी जो सिमुलेशन है या टू डी आपका एनालिसिस है वो कर सकते हो। तो ये थिन परफोरेटेड प्लेट, अगर कोई कोई छेद है बीच में, होल है, तो अपन इस तरीके से इसको कर सकते हैं। आप किसी भी सिमुलेशन सॉफ्टवेयर में भी ये करके देखिएगा तो आपको रिजल्ट्स ऑलमोस्ट सेम मिलेंगे, ठीक है। या फिर थिन वॉल प्रेशर वेसल्स हैं, ठीक है, प्रेशर वेसल्स हैं, अगर जो हमारे पास सिलेंडर्स होते हैं, प्रेशर वेसल्स हैं, और उसके भी वॉल्स बहुत थिकनेस जो है वो बहुत ही कम है, ठीक है। ये जो थिकनेस है बेसिकली बहुत ही कम होनी चाहिए इसके डायमीटर के रेशो से, ठीक है। तो उस केस में ये हम इसकी कंडीशन यूज़ कर सकते हैं, उसको सिर्फ एक रिंग मान सकते हैं, इस तरीके से रिंग मार के उसका एनालिसिस कर सकते हैं हम। या फिर थिन गियर हैं, एक दो स्पर गियर हैं, ठीक है, आपस में जो मेट हो रहे हैं और उनके जो टीथ है उसमें भी हम ये इस तरीके से कह सकते हैं कि ये आ, Plane Stress की कंडीशन वो फॉलो करेंगे और उसको टू डायमेंशन में हम एनालाइज कर सकते हैं। ओके, तो अब इसके अंदर हम डायरेक्टली ज़ीरो पुट करके नहीं कर सकते, इसके लिए थोड़ा सा हमें इसको मॉडिफाई करना होगा, इसको इक्वेशन के थ्रू जाना होगा। तो Plane Stress कंडीशन के अंदर sigma Z, tau X Z और टाउ वाई जेड ज़ीरो होते हैं, ठीक है। तो जब ये दोनों ज़ीरो होगा तो अल्टीमेटली ये भी ज़ीरो होगा, क्योंकि इस इक्वेशन में आप देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर, हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो कि अगर ये दोनों ज़ीरो हो जाते हैं तो ये दोनों भी ज़ीरो होने चाहिए। ओके, क्योंकि ये ज़ीरो है तो ये ये कांस्टेंट है ये पार्ट, तो ये ज़ीरो होगा तभी ये कांस्टेंट होगा, तो ये पार्ट भी ज़ीरो हो गया। ओके, तो ये ज़ीरो हो गया और अल्टीमेटली हमारा यहाँ पे ये जो बट जो एप्सिलॉन जेड जो है ये नॉन ज़ीरो है। ओके, यहाँ पे एप्सिलॉन जेड जो है वो नॉन ज़ीरो वैल्यू है। अब देखो अपन किस तरीके से इसको करेंगे। तो सबसे पहले मैं ये इक्वेशंस, जो हमारी पहली इक्वेशंस थी जो हमने लिखी थी यहाँ पे, इन इक्वेशंस को यूज़ करूँगा यहाँ पे, इन इक्वेशंस को यूज़ करके मैं इस फॉर्म में, but for two D case, जहाँ पे हमारा आ, जो हमारा आ, ये वैल्यूज़ है सिग्मा जेड वगैरह वो ज़ीरो है, उस केस में मैं इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमने ये इक्वेशन ली, first equation sigma x is equal to, यहाँ पे sigma sorry epsilon x is equal to sigma x by minus nu sigma y upon E, और वो जेड वाला जो कंपोनेंट था वो कट गया। उसी तरीके से ये दूसरी इक्वेशन आ गई। अब इस इक्वेशन में मुझे इस तरीके से करना है कि सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई अलग अलग हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या करा, सेकंड इक्वेशन को न्यू से मल्टीप्लाई करा, तो उससे ये हो गया मेरे पास, ये वैल्यू आ गई, और पहली और तीसरी इक्वेशन को ऐड कर दिया, पहली और तीसरी इक्वेशन को यहाँ पे ऐड कर दिया, तो इससे बेसिकली मेरे पास ये आ गया। आ, ये ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे मैं दोनों को, तो पहली इक्वेशन थी ये मेरी और ये तीसरी इक्वेशन थी, दोनों को जब ऐड किया तो मेरे पास ये वैल्यू आ गई। एप्सिलॉन यहाँ ऊपर आ गए हम यहाँ से, ओके। तो epsilon x plus nu epsilon y is equal to sigma sigma x E minus sigma nu square sigma x E. तो ये हमने यहाँ पे कॉमन निकाल लिया, ये वन बाई ई को कॉमन निकाल लिया और सिग्मा एक्स बाई ई को कॉमन निकाला तो वन माइनस न्यू स्क्वायर हो गया। अब सिग्मा एक्स को एक जगह रहने दिया, इसको यहाँ ही रहने दिया और इसको यहाँ ले गए ई और न्यू को, तो ये कांस्टेंट आ गया और यहाँ पे हमारे पास आ गया sigma x plus nu sigma y, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे भी देख सकते थे डायरेक्टली, तो ठीक है, यहाँ पे ये ज़ीरो हो जाता है, तो थोड़ा सा वैल्यू चेंज हो रही है यहाँ पे, ये डायरेक्टली यूज़ नहीं कर पाएंगे हम इसे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जेड कंपोनेंट हमने ज़ीरो कर रखा है, इसलिए इसको डायरेक्टली यूज़ नहीं कर रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये अपन ने डेरिवेशन कर दिया। अब जब सिग्मा एक्स आ गया तो उसी तरीके से हमको सिग्मा वाई निकालने के लिए, तो अगेन हमने क्या किया, वन को न्यू से पहले टू को न्यू से मल्टीप्लाई किया था, अब वन को न्यू से मल्टीप्लाई करके टू में ऐड करेंगे तो ये वैल्यू आएगी, ठीक है। और उसको बेसिकली हमने और मॉडिफाई करके लिख दिया सिग्मा वाई के टर्म्स में, तो ये हमारे पास दूसरी इक्वेशन आ गई, ठीक है। और टाउ एक्स वाई हमें पता है जी गामा एक्स वाई होता है, जी की वैल्यू ई और न्यू के टर्म्स में, पॉइजन रेशो जो न्यू है उसके टर्म्स में ये होती है, और टाउ एक्स वाई की जगह हमने ये लिखा जी, बट हमें यहाँ पे वैल्यू इस फॉर्म में चाहिए थी वन माइनस न्यू स्क्वायर के फॉर्म में, तो हमने क्या किया यहाँ पे वन माइनस न्यू और वन वन माइनस न्यू को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो ये हो क्या गया, ये one plus nu into one minus nu basically one minus nu square हो गया, और ये पार्ट एक्स्ट्रा आ गया यहाँ पे, ओके, कोई दिक्कत नहीं, ताकि सबका जो कोफिशिएंट है वो कॉमन आ रहा है और कुछ पार्ट यहाँ पे आ रहा है, ओके, ताकि इसको मैट्रिक्स में हम इजीली लिख पाए। तो ये करने के बाद नेक्स्ट हम चलते हैं, तो हम तीनों को ए बी सी इक्वेशन ये जो बनी हमारी, this is the A one, this is the A equation, ये ए है, और दिस इज़ द बी और दिस इज़ द सी। तीनों को हमने मैट्रिक्स फॉर्म में लिख दिया। तो ये मैट्रिक्स फॉर्म में जब लिखा तब देखा कि ये वाला जो पार्ट है ये Constitutive Matrix बनाएगा फॉर Plane Stress कंडीशन। ओके, और हमने देखा था कि इस, इसमें हम stiffness matrix for two D element बनाने की कोशिश कर रहे थे। तो स्टिफनेस मैट्रिक्स में बी ट्रांसपोज हमने निकाल दिया था और टी ए वगैरह और बी पता था। अब जो डी था वो हमने लास्ट क्लास में थ्री डी के लिए निकाला था। Now in today's lecture we have find out the D for two D element which follows plane stress या फिर Plane Strain कंडीशन। तो जब भी आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा Plane Stress या Plane Strain कंडीशन के लिए आपको सॉल्व करना होगा, तो आप जो स्टिफनेस लिखेंगे उस स्टिफनेस के अंदर आपके ये जो सॉरी डी जो है वो according to the plane stress या फिर Plane Strain कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको ये डी पुट करना होगा। ओके, सो आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। कोई डाउट होंगे तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, और आपको लेक्चर पसंद आ रहा है तो please like share and subscribe. Thank you everyone.